हेलो स्टुडेंट let's see exercise 7.1 second sum of assignment okay तो आए देखिते हैं स्टुडेंट हमारे क्वेशिन में क्या दिया हुआ है करेक्ट five wagons are available at station ट्रेशन पर पाच्वेशन अविलेबल है दब बे इंजिन वागर बोल सकते हैं one two three four five common naming दे दिया one two three four five they are required at five station और पाच्वेशन पाच्वेशन पर अलग अलग स्टेशन पर रिक्वाइड है कोई भी वेशन कोई भी स्टेशन पर बेश सकते है स्टेशन को में नमबर दे दिया one two three and three and four and five ठीक है the mileage between the various stations are given below are given in the table below mileage है अलग अलग स्टेशन पर जाने का ठीक है ना अलग अलग स्टेशन सब हमें नीचे टेबल में दिया हुआ है आउज शूट दो वेगन भी ट्रांसपोर्ट सो डेट सो अस्टू मिनिमाइज एवेज कवर्ड मैलेज कवर्ड ठीक है ना हमें वेगन को किस हिसाब से तब्ल onze मेरा मैलेज कम से कम हो तो सबसे मंलेल से कम होना चाहिए आपके क्या हो ओर मिनिमाइज करना यह स्मॉल差ойти तो ये इस्वास है सबको मैं था से को करूँगा माइनेस करऊंगार नेच्ट second row में देखिए तो सबसे सोड़ा element है 6, सारे numbers को मैं 6 से minus करूँगा, third में है 2, सारे numbers को मैं 2 से minus करूँगा, fourth में smallest element number है मेरा 9, सारे numbers को मैं 9 से minus करूँगा, और last में है मेरा fifth row में 6, सारे numbers को मैं 6 से minus करूँगा, ठीक है, तो पहला step अपना जो है, sum solving का वो है row minimization, तो सबसे पर हमें ने row minimize कर लिया, ओके, तो minimize करने में मुझे ये values मिलिये, student ठीक है न, ओके, ये just confirm कर लें, आप independently करके देखना, ठीक है, आपको भी ये same मिलता है कि नहीं मिलता है, ठीक है, you can verify yourself also, तो आप इस हम देखते हो रहे हैं बट, डाइग लू कॉपल मत कीजिए, आप पहला से sum solve कीजिए, अपनी साब से ये बार में verify कीजिए, यहां से ठीक है, next step पे हम क्या करते है, column minimize करते है, तो row minimize कर लिया, हर एक row में मुझे 0 दिखाए देगा, next important step में में column minimization, तो first column में 0 नहीं है, second में है, third में है, fourth में नहीं, fifth में नहीं है, next step क्या होगा, column minimization, तो next step लिख दिया मैंने, दोबाल लिख दिया आपे, subtract the smallest element of each column from each, from every element of that column, then assign through 0, okay, तो पहला, मैं column minimize कर देदा हूँ, तो यहां पे smallest element हो मेरा 1 था, इस column में smallest element हो मेरा 2 था, और इस column में smallest element हो मेरा 3 था, ठीक है न, student, तो मैंने क्या कर दिया, column minimization कर दिया, और table आपके साम में, तो अब आप देखोगे, हर row में और हर column में, एक 0 तो आपके पास रहे गए रहेगा, तो student, जो next step है, वो क्या है, next step है, अपने को assign करना, क्या करना, assign job, एक बास हम row and column में 0 आ गए, हम try करेंगे, जितने भी column से उसको assign करें, ठीक है, जिरो की मदद से हम में काम को assign करेंगे, तो सबसे पहला हम कैसे आपके, left to right और top to bottom, जब left to right जाँगा, तो सबसे पहला मुझे यह 0 मिला, correct, तो यह assign कर दिया, तो इसके column में, जितने भी 0 होगे, क्या हो जाएगा, cancel, तो यह cancel कर देता हूँ, इसके column में, मुझे 3 0 दिखाई दे रहे, correct, तो जिनों मेंने क्या कर दे, student, cancel, ठीक है, okay, done, next row में देखूँगा, तो मैं यहां पर 0 दिखाई दिया, इसके ना तो row में कही 0 है, ना तो कही column में 0 है, ठीक है, ठीक है, left to right जाने की time पर मुझे, यहां पर 0 दिखाई दिया, पहले ही, मैं 0 माप कर दिया, उसके दो में 2 0 है, तो वो दनों क्या आप जाएगे, cancel, cancel क्यों होगे, क्योंकि student हर एक कुमे को एक चीज़ असाइंड करना है, दो चीज़ असाइंड नहीं कर सकता, धड़को मेंने वान असाइंड कर दे तो और जितने भी 0 से वो cover हो जाए, तो minimum number of line draw करने के लिए अपना rule है, क्या है, पहला rule, tick the row step में बता दो, minimum number of line draw करने के लिए rule से वो बता रहा, पहला rule है, tick the row having no assignment, ये row में assignment नहीं था, ये row में भी assignment नहीं था, tick the column having 0, इंद टिक row, 0 का आपे tick row में यहां पर है, 0 तो जहां पी ज करो, tick the column having 0 in the tick row, tick row में जापर भी 0 का वो column को tick करो, next, tick the row having assignment in the tick column, tick column में assignment कहां पर हैं आपे, तो वो row को tick करो, ठीक है न, तो ये कर लिए हमने, अभी आपस जेगे, to tick row में कई 0 है, क्या नहीं है, 0 होता दो में वो column को भी tick करता है, वो method follow करते रहना है, जबता सब possible cover नहीं ह नहीं हो, तो सब ticking cover होगे, और कोई ticking possible नहीं है आपर, ठीक है, तो आपस जो बताता हू, tick the row having no assignment, पहला, second, tick the column having 0 in the tick row, third, tick the row having assignment in the tick column, ठीक है, तो तीन भी मैंने cover करने का आपर में मैं मैं minimum number of line draw करूंगा, which is tick column and untick row, तो ये tick column में मैं लाइन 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 ल गरो, anti-gro ये ना मेरा, ठीक है, तो तो टीक column और anti-gro पे जब मैं line draw करूंगा तो मेरे सारे 0's क्या हो जाएगे, cover हो जाएगे, तो next step क्या भी मेरा है, आपर, next step ये मुझे देखना है, तिल आपका तो में पुरे table को next slide पर carry कर दाँ हू ठीक है, इस आरी चीजे मैं वापस आगे स्लाइड में तीक है फटाफट कर लेते ही है सबसे बखला यहां पर यह हो गया यह चैनल हो गया तो तिन भी ओके अ बंध्यू कर रश्ट राइड लेगे अ नहीं नहीं असाइन क्या था नशमर्या से यह चाहिट अध्या। थे अनध्यू खटो गएते है ठीक है ना यह वो गया आस्केर में मैंने ticking का रूल अप्लाइ के यह था tick the row having no assignment tick the column having 0 in the tick row tick the row having assignment in the tick column okay यह वो गया minimum number of n का रूल है तो यह मैंने मेरी minimum number of lines draw कर लिए next step क्या है जो uncovered number system जो भी uncovered numbers है उसमें से सबसे smallest number कौन से है उसमें से smallest number है मेरा 1 कौन सा number है मैरा 1 तो मुझे करना है यह पर मैंने रूल लिखा हुआ है subtract this number जो smallest number 1 है पिलोओ रूपर में find out किया है इस सबस्ट्राइब इस number from all uncovered elements जितने भी uncovered element है उसमें से क्या करना है 1 को minus करना है तो 4 में 7-4 में 7-7 मैं 7-3 में 7-1 एटिक है जितने भी uncovered element जितने में से 1 minus करना है and add it क्या एड़ करना है smallest number 1 वन को add to all element which lie in the intersection of two lines निदो लाइन के intersection में वहां पर मुझे 1 को add करना है और यहां पर मुझे 1 को एड़ करना है यहां पर मुझे 1 को add करना है यह दो जगों पर मुझे 1 को add करना है and last and other element on the line remain unchanged यह जिनके उपस लाइन पास और यह वह क्या होगह unchanged तो यह जब मैं रूल पॉलव करूंगा तो मुझे मेरा नजा टेबल मिलेगा स्टूइंट यह है आप देख सकते हैं आप मैंने अन्पर ऐलेमेंट में से वन माइनस कर दिया जहां पर जो इंटर्सेक्ट हो रही थी दो लाइन पर आपर मैंने वन एड़ कर दिया और जहांसे सिंगल लाइन पास हो रही है वह करने के बार में क्या करूंगा वापस ट्राइक करूंगा असाइन करने का तो सबसे पहले हैं आप मैं असाइन किया इसको तो यह दून ऑप्षिंस क्या हो जाएगा इलिमिनेट हो जाएगा करेक्ट नेक्स्ट मैंने इसे असाइन किया कुछ भी गैसलने यह थार्ड मैंने इसे असाइन किया तो यह गैसलों हो गया यह भी गैसलों हो गया करेक्ट है next मैंने इसे assign किया तो भी आप जाएक से तो टोल मुझे फाइसिनमेंट करने वह कितने चाहिं मिल रहे हैं तो अभी भी एक रूव ऐसा है जहां प्र कोई assignment नहीं है तो टिकिंग का अपना यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर वापस टिक रो में जिरो है क्या नहीं है जिरो अगर होता तो बहुत को टिक करता ठीक है मेरा all possible ticking हुबे और मैं क्या करूंगा minimum number of line ब्रॉक अटुण कर सी अच्छा ओब्र करेक्टर या रहुझां रहुए से हमनी फजयता में लिर्वारा अपने को इंशनने साइश से intelligent अच्छे में एक साइज क्या 5 by 5 तो मिनिमम नंबर आफ लाइन 5 से कम होना च्छे 5 से कम है क्या 1 2 3 4 यह 4 लाइन में मैं सारे 0s कवर कर लिया तो में नेक्स्टेप वापन हुआ यह फॉलो करना है step 3 ठीक है ना smallest element ढूनना है smallest element कौन सा है इस बार 2 है smallest element करेक्ट तो यह smallest iol यहां परिंटेक्शन हो रहा है यहां पर टीसरेक्शन हो अभी next step के मुझे वापस होगी करना assignment ओके करने करने करें वापस असाइन करूगा तो सबसे पहले मैं आपके आसाइन करूँगा इसको मिने असाइन किया तो यह possibility खतम होगे नीचे की 4 पर cross ठीक है next इसको मैं और इसको असाइन करूँगा तो यह possibility फोलम नेस्स पॉसिपल असेन में यह होगा क्रेक्ट ना यह को किया मैंने तो यह क्या होगा कैंसल तो, भीबब देट सव टेसेक अब भी भी नहीं हुआ एक अस्येम्ट अभी भी नहीं हुआ तो अभी वा आपस मैं कहा मिनिमॉंप नूबर अफ्लाइड ये प्रेॅध टिक कि यहां पर करना है और तो क्या करना अब यह तिक को देखके देखने हैं यह तो यह अब यह कहीं पर है यह यहां पर है यह कॉलम में यह इसेंट में यहां पर मैं तिक कर दूँगा तो सारे टिकिंग से होगा इस्टोएंट एक बार मैं वापस आपको को रिकेप करवा देता हूं ठीक है ना कन्फिजन करेट होगा निसरी को लेगे टिकिंग की कॉंसेट करशे से देखना है ठीक है तो आपस मैं एक बार रिकेप कर रहा हूं थाकि आपके यह गींग का पुरा क्लियर हो जाए है यहां पर मैक्सिमम टाइम टीकिंग आया ठीक है next देखना के यह कॉलम में कि assignment है क्या येस assignment है अगर assignment है तो वो रो को टिक करना है अगेशन ये रो में जेखो करी पर जिरो है क्या yes दो जगा पर जिरो दो कॉलम दुनों को मुझे तो तो सारे टिक होगे अभी आप देख से तो यह आप देख से जिरो नहीं यह गई पर गैसल किया हुआ थिक है तो आपको क्या करना है मिनिमम नमबर ऑफ लाइं ट्रॉक करना है टिक कॉलम एक ही दो वह एक है टो कि कॉलम का तो नेक्स अंटिक रोह आंटिक है तो यह यह और करके जितने बी जिरोस है सारे जिरोस के कर दूँगा मैं इस्ट्रं चर्ण टोंगा ठीक है ना तो आप जिसके मेरा वान तू टू थी पो फो फोर लाइंस मेंने ड्रॉप की है यह मैंक्रिक का साइज फाइज और मेरे लाइन कितने ड्रॉप किया है फोर मतलब यह मेरी मिनिमुम नुम्बस और रहे हैं अब आपस से फॉलो करना है स्टैप नंबर थ्री स्मॉलेस्ट ऐलेमेंट कौन साथ वन तो जितने भी अनकवर्ड एलेमेंट उसमें से वन माइनस कर करना है और जहां से सिंगर लाइन पासर जी हुए अलिमेंट को हैसिट इस लिग जाना ठीक है ना तो मैं मैंने ने टेबल बना दिया आपर यह को फॉलो करके ठीक है अनकवर्ड एलिमेंट को माइनस वन कर दिया जहां पर लाइन इंटेसेक्ट गर दिया देख सकते हैं कि यह पॉसिबिटी खतम हो जाएगी कि यह पॉसिबिटी खतम होगे कि यह से स्ट्रेट लैस्ट इरात प्रक्राव आथे यह सब्सक्राइए जब क्या जब कि इस इसको जाए तो मोगे थ़ये थ translates फॉसिबिटी खतम और भौब्लेंट कि ते टीक है ना यह मैंने लिग नह कि यह पर भोला मी पर नहीं है ठीक है नेश्ट इस इसे यह रहा तो फल्वील मैं भिbt अ Сंप करूँ गा तो या ऑप बंच हो गया यह Empress आज सभुक्त और बिद्स है कि पाच आसइनमेंट होगया मेले कितना होगया है है तो मैंने सारे वेगंस को सारे स्टेशन के साथ क्या कर दिया असाइं कर दिया मतलब यह मेरा फाइनल अंसर है अब आपको क्या देखने है और इसे टेबल में जहां जाँ पर यह अब आपको नोट डां करना है तो मैं मेरा फाइनस स्टेट्मेंट करता हूं वेगं 1234 यहां पर स्टेशन आएगा स्टेशन और यहां पर यहां पर वन को मैंने वन अलॉट किया और आप देख सकता और यहां पर ने रिखा होगा थीक है को मैंने फूर भुक में देख लीजिए वापस दिया रहेगा लाएगा इस इस चर्कल पर नाइन लिखा वोगा और लास्ट विस्ट को मैंने फिफ्स तर्साइंड किया तो यहां पे आप देख सेक्थे कि 10 लिखा होगा ठीक है ना जब आप इसको एड़ाप करोगे जब आप सारी नंबर्स को एड़ाप करोगे तो आपका आपका फाइनल अंसर मिल जाएगा विच कम्स तो 39 कितना आया स् आपके तो